मीठा खाने का मन कर रहा है तो बनाइए ब्रेड पॉकेट्स, जो कि एकदम रस भरी है, यानी कि रसीले हैं एकदम ये ब्रेड पॉकेट्स। तो चलिए आज हम बनाते हैं ये Rasbhari bread pockets. तो देखिए एकदम रसीले हैं ब्रेड पॉकेट्स। तो इस तरह से आप एकदम रसीले यानी कि Rasbhari bread pockets अच्छे से बना सकिए। इसके लिए वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें। तो चलिए देखते हैं कि इसे कैसे बनाते हैं। रसीले ब्रेड पॉकेट्स बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई में मिल्क पाउडर डालेंगे। तो मैं यहाँ पे ये एक कटोरी मिल्क पाउडर डाल रही हूँ। इसी कटोरी से हम पौना कप यानी कि थ्री फोर्थ कटोरी दूध डालेंगे, यानी कि मिल्क। तो ये बॉयल किया हुआ मिल्क है और रूम टेम्परेचर पे ठंडा है। तो इसको हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और दूध पाउडर को हम अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे, यानी कि मिल्क पाउडर को हम मिल्क में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह से हम थोड़ा थोड़ा करके दूध को पूरा अच्छे से मिक्स करके डाल लेंगे। तो यहाँ पे हमने पूरे दूध को डाल लिया है। इस तरह से हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए, हमारा मिल्क पाउडर जो है मिल्क में अच्छे से मिक्स हो गया है। तो ये हम इसे मावा बना रहे हैं, यानी कि हम बिना मावा के ही मावा बना रहे हैं। तो इसमें हम थोड़ा सा घी डालेंगे, जिससे कि एकदम मावा वाला टेस्ट आएगा। तो बस थोड़ा सा हमें घी को डाल लेना है। साथ ही इसमें हम डालेंगे दो टेबल स्पून चीनी, ताकि जो हम अंदर फिलिंग डालें वो थोड़ी मीठी हो, अंदर फीकी ना हो, इसलिए सिर्फ़ दो टेबल स्पून ही चीनी डालेंगे। तो बस अब इन सभी को हम मिक्स कर लेते हैं। और बस अब हम इसे गैस पे रख देंगे और चीनी तो गर्म होने पे चीनी आसानी से घुल जाएगी। तो इस तरह से हम इसे चलाते हुए एकदम मावा जैसा इसको कर लेंगे, यानी कि ये सूख के एकदम कढ़ाई को छोड़ देगा, यानी एक पास ये सब इकट्ठा हो जाएगा। तो इस तरह से हम लगातार चलाते हुए इसे इसे पका लेंगे। देखिए कैसे थिक हो रहा है ये, तब ये और भी गाढ़ा होगा, एकदम मावा जैसा हो जाएगा ये। तो यदि मावा अवेलेबल हो तो आप मावा का इस्तेमाल करें। मावा सिर्फ़ मावा लें, उसमें पीसी हुई चीनी डालकर ये बना सकते हैं, या फिर नहीं हो तो आप इस तरह से मिल्क पाउडर का ही मावा बनाएँ और उससे ये स्वादिष्ट रसीले ब्रेड पॉकेट्स बनाएँ, जो कि खाने में बहुत ही लाजवाब लगते हैं। एकदम अमेजिंग सा टेस्ट आता है इसका। तो देखिए कैसे ये थिक हो रहा है। अब ये कढ़ाई को अच्छे से छोड़ देगा और हमने घी जो डाला है उसे एकदम चिकना होगा। तो ये देखिए अब कढ़ाई को कैसे छोड़ रहा है। अभी थोड़ा सा हम इसे और इसे पका लेंगे, यानी कि अच्छे से हम भून लेंगे।
तो ये देखिए, इसमें ज़्यादा समय नहीं लगता है, ये बिल्कुल कम समय में ही हमारा ये इंस्टेंट मावा बन के तैयार हो जाता है। तो ये देखिए, अब कैसे कढ़ाई को छोड़ दिया है। तो बस अब हम गैस को ऑफ़ कर लेंगे और इसे एक प्लेट में निकाल देंगे। इसे हम कढ़ाई में बिल्कुल भी नहीं छोड़ेंगे क्योंकि कढ़ाई हमारी गर्म है तो ये जल जाएँगे। अब हम इसके लिए चाशनी तैयार करेंगे तो उसके लिए हम यहाँ पे एक कटोरी चीनी ली है और इसमें हम आधी कटोरी पानी डाल देंगे और चीनी को हम इसे गलने तक पका लेंगे, यानी कि एक तार की चाशनी को हमें बनाकर तैयार करना है। तो इस तरह की चीनी कैसे अब घुल रही है, यानी कि ये लगभग अब घुल चुकी है। तो इस तरह से हम इसे चलाते हुए चीनी को घुला लेंगे, थोड़ा सा इसे पका लेंगे, यानी कि एक तार की चाशनी ये बन जाए। तो ये देखिए, थोड़ी देर के लिए मैं चीनी को पका लिया। मैं यहाँ पे दो तीन इलायची को इसे ओपन करके डाल दे रही हूँ। तो चाशनी हमारी बन गई है। चाशनी को ऐसे स्पेचुला से चला कर ऐसे चेक कर लें तो ये देखिए हल्का सा ऑयल जैसा लगेगा, यानी कि हमारी एक तार की चाशनी बन गई है। बस अब हम गैस को ऑफ़ कर लेंगे। तो ये देखिए हमने जो मिल्क पाउडर से मावा बनाया है वो भी थोड़ा ठंडा हो गया। इसे हम हाथ से थोड़ा सा इसे मसल कर चिकना कर लेंगे, या फिर आप ऐसे ही भी छोड़ सकते हैं, ऐसे भी हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं आसानी से। मैं यहाँ पे इसे हाथ से इसे थोड़ा सा चिकना कर ले रही हूँ, ये देखिए। तो फिर बस अब हमें ये ब्रेड लेना है और इस ब्रेड पे हम थोड़ा सा इसे पानी को स्प्रिंकल करेंगे, यानी कि हल्का से इसे हम पानी से गीला करेंगे, ज़्यादा नहीं, सिर्फ़ कुछ बूंदे ही। और इसे हम हल्का से बेलन की सहायता से इसे बेल लेंगे, तो ज़्यादा नहीं, बस हल्का सा ही इसे हमें इसे बेल लेना है। अब इसके किनारों को हम कट कर लेंगे, तो इसके एजेस को हम इसे यहाँ पे ऐसे कट कर लेंगे। तो बस अब हमने जो यहाँ पे मावा को तैयार किया है, यानी कि जो हमने ये मिल्क पाउडर से मावा तैयार किया है, उसको हम ऐसे थोड़ा सा ले लेंगे और इस तरह से उसको हम रोल कर लेंगे और इसे हम ब्रेड में इसे थोड़ा सा बीच में रख लेंगे और ब्रेड के किनारों पर हम ऐसे पानी लगा देंगे जिससे कि अच्छे से चिपक जाए।
तो ये देखिए, हमने यहाँ पे किनारों में से पानी को लगा लेना है। अब हम इसे ऐसे फोल्ड कर देंगे। इस तरह से अच्छे से एकदम आराम से फोल्ड हो जाती हैं। तो ये देखिए, एक ब्रेड पॉकेट्स बनके हमारी तैयार हो गई है। इसी तरह से हमें सभी ब्रेड पॉकेट्स को बनाकर तैयार करना है। तो मैं यहाँ पे एक और दिखाती हूँ आपको। बस हल्का सा इसके ऊपर हमें पानी को ऐसे स्प्रिंकल करना है, यानी हल्का सा हम इसे पानी से गीला कर लेंगे। अब इसे हम हल्के हाथ से ही इसे थोड़ा सा बेल लेंगे और इसे हम चाकू से इसके एजेस को कट कर लेंगे, यानी कि ब्रेड के किनारे वाले भाग को हम इसे चाकू से कट कर लेंगे। बस अब यहाँ पे जो हमने मावा तैयार किया है उसे हम थोड़ा सा ऐसे प्रेस कर लेंगे, रोल करके। फिर इसे हम ब्रेड के इसे ऊपर साइड में थोड़ा सा स्पेस रखकर इसे सेंटर में रख लेंगे, यानी सेंटर से थोड़ा सा ऊपर और ऊपर से थोड़ा सा नीचे, और किनारों में हम लगाए देंगे पानी और इस ब्रेड को हम ऐसे फोल्ड करके अच्छे से चिपका देंगे। तो ये देखिए, हमारी दूसरी ब्रेड पॉकेट्स भी बन के तैयार हो गई है। इसी तरह से हमें सारे ब्रेड पॉकेट्स को बनाकर तैयार कर लेना है। तो बस ये दूसरी ब्रेड पॉकेट्स हमारी बन गई है। तो मैं यहाँ पे ब्रेड पॉकेट्स को सेलो फ्राई कर रही हूँ। आप चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो उसके लिए मैंने पैन में ऑयल को रखा है गर्म होने के लिए। तो ऑयल हमारा गर्म हो गया है तो इसमें हम ब्रेड पॉकेट्स को डाल लेंगे। आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पे इसे सेलो फ्राई कर रही हूँ। तो बस जब एक साइड से ये सिक जाए तो हम इसके दूसरे साइड में इसे टर्न करेंगे। तो बस इसे सिकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। तो ये देखिए कितने अच्छे से एक साइड से ये सिक गई है। तो बस इसी साइड, इसी तरह से मैं दोनों साइड से अच्छी तरह से इसे गोल्डन ब्राउन कर लेना है, जिससे कि थोड़ा से ऊपर का क्रिस्पी हो। इससे खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। तो ये देखिए कितना अच्छा कलर आ रहा है इनका। तो देखिए कितने अच्छे से फ्राई हो गई हैं। तो अब इन्हें हम निकाल लेंगे। तो इसे हम इस तरह से एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो दोनों साइड से हमने ब्रेड पॉकेट्स को अच्छे से फ्राई करके निकाल लिया है। इसी तरह से हम बाकी ब्रेड पॉकेट्स को भी इसे फ्राई कर लेंगे। तो इन्हें फ्राई करने में ज़्यादा समय नहीं लगता है।
तो बस देखिए एक साइड से फ्राई हो चुकी है, बस दूसरी साइड भी है इसे झटपट से देखिए फ्राई हो गई हैं। तो बस ये हो गई है अच्छे से फ्राई एक साइड से। तो हम इसके दूसरे साइड में से टर्न कर लें। अब देखिए सभी तरफ से ये अच्छे से फ्राई हो गई है, तब इन्हें हम निकाल लेंगे। तो बस इसी तरह से हमें ब्रेड पॉकेट्स को फ्राई करके निकाल लेना है। तो लीजिए ब्रेड पॉकेट्स हमारे बनके तैयार हैं। तो ये लीजिए हमने यहाँ पे सारे ब्रेड पॉकेट्स को फ्राई करके निकाल लिया है। अब ये रसीले बनने के लिए तैयार हैं, यानी कि रस में डूबने के लिए तैयार हैं। तब हम इन्हें चाशनी में, जो हमने चाशनी तैयार की है उसमें हम इसे डालकर इसे डुबो देंगे, यानी कि अच्छे से इसे हम डिप कर देंगे जिससे कि चाशनी थोड़ा सा एब्जॉर्ब हो जाए इसमें। तो इस तरह से हम सारे ब्रेड पॉकेट्स को इसे चाशनी में डुबो देंगे। तो बस हमने यहाँ पे सारे ब्रेड पॉकेट्स को इसे चाशनी में डुबो लिया है। इसे चाशनी में अच्छे से हम डुबो कर देंगे। फिर उसके बाद हम इसे चार से पाँच मिनट के लिए इसे चाशनी में ही छोड़ देंगे, जिससे कि थोड़ा सा चाशनी को एब्जॉर्ब कर ले, यानी कि एकदम रसीले हो जाएं। तो बस मैंने यहाँ पे इसे ढक दिया है। पाँच मिनट हो गए हैं तो मैंने यहाँ पे ढक्कन को हटा लिया है। अब हमारे ब्रेड पॉकेट्स एकदम रसीले बनके तैयार हो गए हैं। ये मैंने यहाँ पे लिया है नारियल का बूरा। ये मार्केट में आसानी से मिल जाता है। यदि मार्केट में से आप न लें, घर पे ही बनाना चाहें तो सूखे नारियल को लेकर आप उसे बारीक ग्रेट कर लें। तो ये देखिए एकदम रस में डूब के रसीले हो चुके हैं हमारे ब्रेड पॉकेट्स। तो इसे हम ऐसे नारियल के बूरा पे इसे थोड़ा सा कोट कर देंगे, इससे जो है इसका टेस्ट बहुत ही स्वादिष्ट आता है। तो बस इस तरह से हमें इसे नारियल में कोट कर लेंगे। तो ये देखिए एकदम रसीले ब्रेड पॉकेट्स और ऊपर से ये कोकोनट की कोटिंग, एकदम लाजवाब टेस्ट है। तो बस इसे हम एक प्लेट में ऐसे रख लेंगे और सभी ब्रेड पॉकेट्स को हम ऐसे नारियल में कोट कर लेंगे। आप चाहें तो इसे ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं, बट ये नारियल थोड़ा सा ऐसे ऊपर से लगा देने पे इसका जो टेस्ट है वो और भी बढ़ जाता है। तो बस यदि आपका भी मीठा खाने का मन कर रहा है तो देर किस बात की, आप भी बनाइए इसे और इंजॉय कीजिए। तो मैंने यहाँ पे सारे ब्रेड पॉकेट्स को नारियल में कोट करके इसे तैयार कर लिया है। तो लीजिए ब्रेड पॉकेट्स आपके सर्व करने के लिए तैयार हैं। आप भी बनाइए इसे और इसके मज़े उठाइए। फिर मिलते हैं एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।